हेलो एवरीवन, आज हम इस Video में पढ़ने वाले हैं क्लास पाइसेस। जैसा कि हम पढ़ रहे थे कि सब phylum vertebrata को दो क्लासेस में डिवाइड किया गया। एक तो हमने प्रीवियस Video में कवर किया साइक्लोस्टोमेटा, आज हम बात करेंगे सेकेंड क्लास की जो कि है Pisces. So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक क्लास पाइसेस से। देखो, जैसा कि हमने देखा था कि वो एनिमल्स जिनके पास नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है उनको एक सेपरेट फाइलम में डाला गया जिसका नाम था कॉर्डेटा। अब ये notochord throughout their life present है उनकी बॉडी में या फिर लाइफ की कुछ ही स्टेजेस में या अर्ली स्टेजेस में प्रेजेंट है। इसके बेसिस पे फर्दर, अ, जो कॉर्डेटा था फाइलम उसको दो सब फाइलम में डिवाइड किया गया। कौन कौन सी? Protochordata and Vertebrata. Protochordata ये प्रिमिटिव कॉर्डेट्स थे और इनकी, अ, इनिशियल स्टेजेस जो होती हैं उनकी लाइफ में उनमें नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है। जैसे जैसे ये एनिमल्स ग्रो करते जाते हैं नोटोकॉर्ड इनकी बॉडी से डिसअपियर होती जाती है। फिर इसके बाद में सेकेंड सब फाइला कौन सा था? अ, Vertebrata. Vertebrata में हमने पढ़ा था कि नोटोकॉर्ड अदर सेल्स के साथ कंबाइन होकर के एक और स्ट्रक्चर फॉर्म करती है जिसे हम कहते हैं vertebral column. Further sub phylum Vertebrata को हमने दो क्लासेस में डिवाइड किया था, साइक्लोस्टोमेटा एंड पाइसेस। साइक्लोस्टोमेटा हमने प्रीवियस Video में कवर किया था जिसमें हमने देखा था कि वो उनकी फिश लाइक बॉडी होती है और माउथ सर्कुलर होता है और एक्टोपेरासाइट होती हैं, दूसरी फिशेस के ऊपर एज अ पैरासाइट सर्वाइव करती हैं, राइट। आज हम बात करेंगे पाइसेस के साथ। तो एक्चुअली जो हमारी क्लास है पाइसेस, इसमें आती हैं एक्चुअल फिशेस, जो हम डिफरेंट टाइप की फिशेस देखते हैं और जो ईडेबल भी होती हैं, जो हम खाते हैं, कंज्यूम करते हैं एज अ कोस्टल फूड, ये सब आती हैं किसकी कैटेगरी में? अ, पाइसेस की क्लास में, राइट। तो सबसे पहले हम बोलते हैं कि दे आर फिशेस, यानी कि ये एक्चुअल फिशेस होती हैं। जो साइक्लोस्टोमेटा में हमने पढ़ा था उनकी फिश लाइक बॉडी होती है, बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो वो फिशेस के जैसे शो करती है, लेकिन एक्चुअल फिशेस कौन है? Pisces. Is that clear? Next हम बोलते हैं कि ये होती हैं एक्सक्लूसिवली एक्वेटिक एनिमल्स, सिर्फ पानी में ही मिलेंगी, ठीक है, मरीन वाटर में भी यानी कि सॉल्टी वाटर में भी मिल सकती हैं या फिर फ्रेश वाटर हैबिटेट में भी ये देखने को मिलेंगी। Next, cylindrical bodies and tapering ends. देखो हमने साइक्लोस्टोमेटा में क्या पढ़ा था, उनकी बॉडी कैसी होती है, ईल लाइक होती है, ठीक है। अब जरा इनकी बॉडी को हम देखते हैं कि इनकी बॉडी कैसी होती है। साइक्लोस्टोमेटा में कैसी हो रही थी, कुछ इस तरह की बॉडी हो रही थी, सिलेंड्रिकल हो रही थी, है ना। अब इनकी बॉडी कैसी होगी, ये सर्कुलर माउथ था अगर आपको ध्यान हो तो। अब फिशेस की बॉडी कैसी होती है, एक बेसिक डायग्राम क्या होता है फिशेस का, कुछ इस तरह का होता है, है ना, यानी कि ये मैंने यहाँ पे इनके फिन्स बना दिए। इनकी क्या होती है, स्ट्रीमलाइंड बॉडीज होती है। बीच में ये कैसे होती हैं, मोटी होती हैं, सिलेंड्रिकल होती हैं, लेकिन जैसे ही ये एंड्स की तरफ जाएंगी टेपरिंग एंड्स हो जाएंगे, ठीक है। कैसे हो, जैसे, अ, टेपरिंग एंड्स हमने उसमें पढ़ा था जब हम टिश्यूज पढ़ रहे थे, मस्कुलर टिश्यूज में स्मूथ मसल्स कैसी होती थी, टेपरिंग होती थी, है ना, साइड में वो नैरो हो जाती थी, पतली हो जाती थी। उसी तरह फिशेस की बॉडी भी होती हैं। कौन सी फिशेस, जो कि पाइसिस की कैटेगरी में आती हैं। साइक्लोस्टोमेट्स में हमने क्या देखा था, सिलेंड्रिकल बॉडी होती है, सर्कुलर माउथ होता है। लेकिन जब हम बात करेंगे पाइसिस की, पाइसिस की बॉडी होती है स्ट्रीमलाइंड, यानी कि बीच से थोड़ी मोटी रहेंगी और जैसे ही हम एंड्स की तरफ जाएंगे, चाहे ये वाला हो चाहे ये हो, जहाँ पे माउथ हो या जहाँ पे टेल हो, वो कैसी हो जाती है, पतले हो जाते हैं। तो ये क्या हुआ, स्ट्रीमलाइंड बॉडी हुई इनकी। इतना क्लियर है। फिर इसके बाद में ये देखो cylindrical bodies and tapering ends, is that clear. फिर इसके बाद में इनकी स्किन जो है वो कवर्ड होती है स्केल्स और प्लेट्स के साथ। जब हम छोटे थे तो हम एक बहुत ही बेसिक डायग्राम बनाते थे फिशेस का, कैसे, कुछ इस तरह से ये आप स्केल्स बनाते थे। यही स्केल्स एक्चुअली में ऐसा नहीं कि हमें सुंदर बनाना रहता था डायग्राम इसलिए हम बनाते थे, एक्चुअली इनकी बॉडी इसी तरह से बहुत सारी स्केल्स और प्लेट्स के साथ कवर्ड होती है, ठीक है। फिशेस की बॉडी में बहुत सारी स्केल्स और प्लेट्स देखने को मिलती हैं। ये हुआ हमारा एक पॉइंट, राइट। फिर इसके बाद में obtain oxygen dissolved in water by using gills. अब इनके पास गिल्स भी होंगी, ऑब्वियसली बात है, हम पढ़ते आ रहे हैं कॉर्डेटा के, अ, से कि कॉर्डेट्स के पास क्या होती हैं, पेयर्ड फेरेंजियल गिल स्लिट्स होते हैं। तो फिशेस के पास रेस्पिरेशन के लिए क्या होंगे, गिल्स होंगे। इन गिल्स के थ्रू वाटर अंदर आता है और वाटर अपने साथ ऑक्सीजन लेके आता है। तो फिशेस में या पाइसेस में रेस्पिरेशन किससे होगा, गिल्स से होगा। इनकी बॉडी काफ़ी स्लाइमी भी होती है, क्यों? क्योंकि इनके पास होती हैं mucus gland, mucus gland mucus secrete करते हैं, जिससे कि इनकी बॉडी काफ़ी स्लाइमी हो जाती है, काफ़ी शाइनी देखने को मिलती है, राइट। फिर इसके बाद में body is streamlined, circle, cylindrical bodies होती हैं, एंड्स कैसे होते हैं, टेपरिंग होते हैं। इसी तरह के स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, स्ट्रीमलाइंड बॉडीज, राइट। फिर इसके बाद में इनके पास मस्कुलर टेल भी होती है मूवमेंट के लिए। फिर they are cold blooded animals. Cold blooded यानी कि इनके बॉडी का टेम्परेचर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के साथ चेंज होता जाएगा। बाहर अगर ठंड हुई तो इनकी बॉडी का टेम्परेचर भी कम हो जाएगा, बाहर अगर गर्मी हुई तो इनकी बॉडी का टेम्परेचर भी बढ़ जाएगा। ये एक होता है मेथड, ये होता है एक सर्वाइवल टेक्निक जिसकी वजह से ये एडवर्स एक्वेटिक कंडीशंस में भी सर्वाइव कर जाती हैं, ठीक है। फिर इसके बाद में हार्ट होता है इनका टू चैम्बर्ड। हार्ट सभी वर्टिब्रेट्स में कैसा होता है? वेंट्रली पोजिशनड होता है, ठीक है, बॉडी में वेंट्रल साइड में प्रेजेंट होगा। प्लस जो पाइसेस है उनका हार्ट कितने चैम्बर हो, कितने चैम्बर्स होंगे हार्ट के? दो होंगे, एक ऑरिकल और एक वेंट्रिकल। अगर नाम याद नहीं हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है, अभी आप इतना समझ लीजिए कि इनके पास होता है हार्ट जो कि होता है वेंट्रली पोजीशन, प्लस इसके पास दो चैम्बर्ड हार्ट होते हैं, यानी कि, अ, हार्ट के पास दो चैम्बर है, एक ऑरिकल और एक वेंट्रिकल, ठीक है। फिर इसके बाद में अब इनके पास भी क्या होता है, एक एंडोस्केलेटन होगा, ठीक है, एंडोस्केलेटन होगा, किसी ना किसी चीज से तो बनेगा, किस किस से बन सकता है? कार्टिलेज से बन सकता है और बोन से बन सकता है। इसी वजह से पाइसेस को फर्दर दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है। अगर आपको अभी नाम याद ना हो रहा हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं आपको एक एडिशनल पॉइंट दे देती हूँ कि वो फिशेस, वो पाइसेस जिनका एंडोस्केलेटन कार्टिलेज से बनता है उसे हम कहते हैं कॉन्ड्रिक्थीज, और जिनका बोन से बनता है उस, अ, उन फिशेस को, उन पाइसेस को हम कहते हैं ऑस्टिक्थीज, यानी कि कॉन्ड्रिक्थीज एंड ऑस्टिक्थीज। ये दो फर्दर पाइसेस को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है on the basis of, uh, endoskeleton जो उनकी बॉडी में प्रेजेंट होता है। अगर कार्टिलेज का बना है तो कॉन्ड्रिक्थीज और बोन्स का बना है तो ऑस्टिक्थीज। तो ऐसी पाइसेस या ऐसे फिशेस जिनका एंडोस्केलेटन बना होता है किसके साथ? कार्टिलेज के साथ, उसके एग्जाम्पल हैं शार्क्स और स्कॉलिडॉन जिसे हम कहते हैं डॉग फिश, और एक होती है टॉर्पेडो, ठीक है। बाकी जितने भी आपको पाइसेस मिलेंगी उनका जो, अ, एंडोस्केलेटन है वो किससे बना होता है? बोन से बना होता है, यानी कि एंडोस्केलेटन होगा बोनी। एंडोस्केलेटन प्रेजेंट होता है, दो चीजों से बना होता है, या तो कार्टिलेज या बोन से। कार्टिलेज का अगर बना होगा तो ऐसे फिशेस को हम कहते हैं, अ, कॉन्ड्रिक्थीज, जिसमें कि शार्क्स आती हैं और, अ, शार्क्स आएंगी और टॉर्पेडो आएगा, राइट, स्कॉलिडॉन आएगा। और जिनकी, अ, जिनका एंडोस्केलेटन बोन से बना होता है उन्हें हम कहते हैं ऑस्टिक्थीज, और उसमें कौन-कौन आएंगी? बाकी सारी फिशेस आएंगी, अ, ट्यूना आ जाएंगी, स्टिंगरे वगैरह, ये सब आ जाती हैं। इतना क्लियर है। फिर इसके बाद में इनके पास होते हैं पेयर्ड फिन्स। अब भाई फिशेस को, अ, फिन्स की तो बहुत रिक्वायरमेंट होती है। अ, फिन्स की जो, उनका जो फंक्शन होता है ना वो डिपेंड करता है उनकी पोजीशन पे, कहाँ पे फिन्स प्रेजेंट है तो उनका फंक्शन भी उस हिसाब से होगा। लेकिन मेजरली फिशेस की जो फिन्स होते हैं उनका फंक्शन होता है फिश को हेल्प करना स्विमिंग में, ठीक है, क्योंकि फिश को रहना है पानी में तो उसको स्विम तो करना ही पड़ेगा। तो जैसे कि आप ये देख रहे हो एक डायग्राम, इसमें हम बता रहे हैं different types of fins in fishes. यहाँ पे आपको देखेगा आगे की तरफ एक है पेक्टोरल फिन, फिर आपको यहाँ देखेगा पेल्विक फिन, ये वाला जो है ये है पेक्टोरल, ये कौन सा है पेल्विक, ये क्या है डोर्सल, बॉडी के डोर्सल साइड में प्रेजेंट है इसलिए इसका नाम रख दिया डोर्सल फिन। फिर ये आ गया एनल फिन। एनल फिन क्यों? क्योंकि ये एनस के पास प्रेजेंट है, इसलिए इसका नाम रख दिया एनल फिन। फिर इसके बाद में इसको हमने छोटा सा फिन है, ये हुआ एडिपोज फिन। फिर ये हुआ कॉडल फिन। कॉडल फिन क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये टेल के पास प्रेजेंट है। इतना क्लियर है। फिशेज में अलग अलग टाइप के फिन्स होते हैं, pectoral, pelvic, dorsal, anal, adipose, caudal fin. इनकी जो, इनका जो फंक्शन है वो डिपेंड करता है इनकी पोजीशन पे, कहाँ ये प्लेस्ड हैं फिशेस की बॉडी में, उस हिसाब से इनका फंक्शन भी चेंज हो जाता है। लेकिन एक कॉमन फंक्शन होता है इन सभी फिन्स का, वो है स्विमिंग। क्योंकि फिश को स्विम करने की बहुत ज़रूरत होती है पानी में, इसलिए ये सब की सब मेजर फंक्शन इनका क्या होता है, स्विमिंग करना। लेकिन कुछ फिश ऐसी भी होती हैं जिनमें ये फिन्स जो होते हैं वो वॉकिंग का काम करते हैं, चलने में हेल्प करेंगे, जैसे कि हमारी मड स्किपर। आप ये एक जीआईएफ देख रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, जहाँ पे ये है दो फिश, इस वाली फिश पे आप फोकस कर सकते हैं, ये चल रही है मड में और इसके, इसकी वॉकिंग में कौन हेल्प कर रहा है, यही फिन्स हेल्प कर रहे हैं। तो मेजर इनका सभी फिन्स का काम क्या होता है, स्विमिंग परफॉर्म करना। लेकिन जैसे कि हमारी मड स्किपर है, इसमें फिन्स क्या कर रहे हैं, उसकी वॉकिंग में हेल्प कर रहे हैं, उसके चलने में हेल्प कर रहे हैं। इतना क्लियर है आपको। फिर इसके बाद में देखो अलग-अलग फिशेस की अलग-अलग स्पीड भी हो सकती है, ठीक है। जैसे कि हमारी ट्यूना जो होती है वो एक घंटे में 70 किलोमीटर्स तक जो है ना कवर कर सकती है। और वही हम अपने हॉर्स, सी हॉर्स की बात करें तो वो उसको एक घंटा लग जाता है सिर्फ 5 फीट ट्रैवल करने के लिए। तो अलग-अलग फिश होती हैं, उनकी अलग-अलग स्पीड भी होती है, ठीक है। अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया, एक बार हम जल्दी से इसको समराइज करते हैं। ये एक्चुअल फिशेज होती हैं, ठीक है, एक्वेटिक होती हैं, सिर्फ पानी में ही मिलेंगी और मरीन में, मरीन वाटर में भी मिल सकती है और फ्रेश वाटर में भी मिल सकती है। फिर इसके बाद में इनकी बॉडी कैसी होती है, सिलेंड्रिकल होती है, लेकिन टेपरिंग एंड्स होते हैं। तो ऐसी बॉडी जो कि सिलेंड्रिकल हुई और टेपरिंग एंड्स हुई, उसको हम कहते हैं स्ट्रीमलाइन बॉडीज, ठीक है। एक बेसिक डायग्राम जो हम बचपन में बनाते थे फिशेस का, वो कैसा बनता था, इस तरह का बनता था, है ना। स्ट्रीमलाइन बॉडीज होती थी, ये हम टेल बनाते थे, ये फिन्स बनाते थे, और हम क्या बनाते थे, स्केल्स भी बनाते थे। तो ऑफ कोर्स इनकी बॉडी जो है फर्दर बहुत सारी स्केल्स के साथ कवर्ड होंगी, राइट। फिर इसके बाद में स्ट्रीमलाइन बॉडीज हो गई। अब इनके पास रेस्पिरेशन के लिए क्या होता है, गिल्स होता है, गिल्स के थ्रू वाटर अंदर आएगा और अपने साथ ऑक्सीजन लेकर भी आएगा। मस्कुलर टेल होती है मूवमेंट के लिए, बहुत सारे फिन्स होते हैं, हमने इसके पहले डायग्राम में देखा था। अलग-अलग उनका फंक्शंस होता है, लेकिन एक मेजर फंक्शन होता है सभी फिन्स का, अ, वो क्या है, फिशेस को स्विमिंग में हेल्प करना। एक हमने एक्सेप्शन भी देखा था मड्स के पर, जो, अ, जिसमें कि उसके जो फिन्स हैं वो उसकी वॉकिंग में हेल्प कर रहे थे। फिर स्केलेटन होता है एंडोस्केलेटन कार्टिलेज का भी बना हो सकता है और बोन्स का भी। तो कार्टिलेज किस किस में होता है? शार्क्स में होगा और टॉर्पेडो में होगा, स्कोलियोडॉन में होगा। बाकी जितनी भी फिशेस होती हैं उन सभी में एंडोस्केलेटन कैसा होगा? बोनी होगा, बोन से बना होगा, कॉन्ट्रिक्थीज और ऑस्टिक्थीज। इतना क्लियर है। फिर इसके बाद में इनमें हार्ट भी प्रेजेंट होता है, टू चैम्बर्ड हार्ट, एक ऑरिकल और एक वेंट्रिकल। फिर ये होते हैं कोल्ड ब्लडेड, यानी कि इनका बॉडी का टेम्परेचर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के रिस्पेक्ट में चेंज हो सकता है, अकॉर्डिंगली चेंज होगा, राइट। फिर इसके बाद में ये सभी पॉइंट्स हम क्लियर कर चुके हैं। इसके अलावा इनकी बॉडी स्लाइमी होती है, क्यों? क्योंकि म्यूकस ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं। और ये सभी कैसी होती हैं? ओवीपेरस होती है, यानी कि ये एग्स ले करती हैं। इसका भी एक एक्सेप्शन है शार्क। शार्क सीधे जो है यंग वंस प्रोड्यूस करती है, एग्स प्रोड्यूस नहीं करेगी। और बाकी जितने भी होंगे वो सब एग्स प्रोड्यूस करते हैं, इसलिए वो क्या हो गए? ओवीपेरस। शार्क्स एक्सेप्शन है, वो होते हैं वीवीपेरस। इतना क्लियर है। अब कुछ अच्छे अच्छे डायग्राम देखते हैं, जैसे कि ये ये है एक मैंडरिन फिश, ठीक है, जो कि अपनी ब्यूटी के लिए बहुत जानी जाती है। ऑब्वियस सी बात है, पॉइजनस है, हम इसे खा नहीं सकते। तो ये हुई मैंडरिन फिश। इसको आप देखिए कितनी सुंदर है, कलरफुल है, बहुत सारे कलर्स इसमें देखने को मिलते हैं। तो ये अपनी ब्यूटी के लिए जानी जाती है। फिर इसके बाद में एक होती है एंगलर फिश। एंगलर फिश भी बहुत ज़्यादा पॉइजनस होती है। फिर आती है लॉयन फिश। लॉयन फिश के बाद आती है एक्सोसीटस। एक्सोसीटस को हम फ्लाइंग फिश भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये कुछ डिस्टेंस तक फ्लाई कर सकती है, अपने इन्फेंट्स के थ्रू ये कुछ डिस्टेंस तक फ्लाई भी कर सकती हैं, इसलिए इनको हम क्या कहते हैं? एक्सोसिटस कहते हैं, राइट। इसके बाद में और एग्जाम्पल देखते हैं। ये हमने बोला स्कॉलियोडॉन, स्कॉलियोडॉन जिसका हमने बोला था डॉग फिश, ठीक है। और इसमें कौन सा कार्टिलेज होता है, किसका बना होता है, जल्दी बताइए। ये तो हो गया बोनी के, तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमने देखे थे, हमने सिर्फ तीन ही देखे थे, टॉर्पेडो, स्कॉलियोडॉन एंड शार्क। उनमें स्केलेटन किसका बना होता है? एंडोस्केलेटन कार्टिलेज का बना होता है। इतना क्लियर है। ये होती है प्रिस्टिस। प्रिस्टिस को हम सॉ फिश भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसका माउथ जो है वो एक सॉ की तरह होता है, राइट। फिर इसके बाद में रोहू, इसे हम खा भी खाते भी हैं एज अ कोस्टल फूड। फिर यह होता है सी हॉर्स। सी हॉर्स के बारे में एक खासियत ये है कि ये एक तो ये पेरेंटल केयर शो करता है, यानी कि जो मेल सी हॉर्स होता है वो uh, अपने यंग वंस को, इनके पास होता है एक ब्रूड पाउच, तो उसमें रखता है। अनलाइक अदर फिशेस जिसमें कि अदर एनिमल्स जिसमें कि फीमेल्स अपने यंग वंस को कैरी करती हैं, लेकिन जो सी हॉर्स है, मेल सी हॉर्स अपने यंग वंस को कैरी करेगा अपने ब्रूड पाउच में। इतना क्लियर है। फिर इसके बाद में और एक और खासियत है सी हॉर्स के बारे में कि ये वर्टिकली स्विम करता है। बाकी सारी फिशेज हॉरिजॉन्टली मूव करती हैं, लेकिन सी हॉर्स वर्टिकली मूव करता है। फिर इसके बाद में ये है स्टिंगरे। स्टिंगरे जो होती है ये अब बहुत ही पॉइजनस होती है।
टॉर्पेडो, टॉर्पेडो जो है वो इलेक्ट्रिक शॉक प्रोवाइड, प्रोड्यूस करती है, जिसकी हेल्प से प्रेडेटर्स इनसे दूर भागते हैं। तो ये भी एक सर्वाइवल टेक्निक हो गई। स्टिंगरे ने क्या किया, पॉइजनस स्टिंग होता है इसका, और टॉर्पेडो ने इलेक्ट्रिक शॉक प्रोड्यूस करती है। ये है एक सर्वाइवल मेथड ट्रिक जिससे कि ये अपने प्रेडेटर से बच जाती हैं। फिर इसके बाद में अब एक बार हम क्विक रिकैप कर लेते हैं, सभी पॉइंट्स हमने एक साथ देख लिए हैं। ये जो हमारी क्लास है पाइसेस, ये होती हैं ओरिजिनल फिशेज। इनमें ये सभी एक्वेटिक होती हैं, कुछ मरीन होती हैं, कुछ फ्रेश वाटर होती हैं। इनकी बॉडी स्ट्रीमलाइंड होती है, स्केल से कवर्ड होती है, स्लाइमी होती है। क्यों? क्योंकि म्यूकस ग्लैंड प्रेजेंट है। हार्ट प्रेजेंट है, टू चैम्बर हार्ट, जिसमें कि एक होता है ऑरिकल, एक होता है वेंट्रिकल। फिर इसके बाद में एंडोस्केलेटन है, cartilaginous, bony. Cold blooded animals होती हैं, इनके बॉडी का टेम्परेचर सराउंडिंग एनवायरनमेंट के साथ चेंज होता जाता है। बहुत सारे फिन्स इनमें प्रेजेंट होते हैं, डिपेंड करता है कहाँ प्रेजेंट है उसके हिसाब का फंक्शन होता है, राइट। इसके अलावा ये ओवीपेरस होती हैं, ओवीपेरस यानी कि एग्स ले करेंगी। एक्सेप्शन है शार्क, जिसमें कि वो सीधे यंग वंस जो है प्रोड्यूस करती है। ये सब पॉइंट आपको क्लियर हैं। तो इसी के साथ हमारी जो क्लास है पाइसेस वो हमने इस वीडियो में कवर करी है। नेक्स्ट वीडियो में हम एक और क्लास पढ़ेंगे वर्टिब्रेटा की। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के नोट्स आपको Available हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर Magnet Brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching.